तुमने ये क्यों खरीदा, तुम वहाँ क्यों जा रहे हो, तो अपन बोलते हैं for being, for being ready, तैयार होने के लिए, फॉर बीइंग रेडी, तैयार होने के लिए जा रहा हूँ। तुम वहाँ क्यों जा रहे हो, फॉर बीइंग रेडी, ठीक है। डॉक्टर बनने के लिए, for being doctor, to become doctor भी हो जाएगा या फॉर बीइंग डॉक्टर भी हो जाएगा, फॉर बीइंग डॉक्टर। भाई किसी ने बोला कि एमबीबीएस क्यों कर रहे हो, तो क्या बोलोगे, फॉर बीइंग डॉक्टर, ठीक है। किसी ने आपसे बोला कि भाई इंजीनियरिंग क्यों कर रहे हो, तो क्या बोलोगे, फॉर बीइंग इंजीनियर, यही होगा ना, फॉर बीइंग इंजीनियर, ठीक है। भाई बीएड क्यों कर रहे हैं, फॉर बीइंग अ टीचर, एक टीचर बनने के लिए। यहाँ पे एन लगा सकते हो, यहाँ पे भी ये लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये नाउन है तो लगा सकते हो, for being a teacher, for एक शिक्षक बनने के लिए। अब जैसे आपने पूछा कि एक शिक्षक बनने के लिए क्या करना चाहिए, शिक्षक बनने के लिए क्या करना चाहिए, तो क्या हो जाएगा, व्हाट, दो प्रकार से कर सकते हैं, what to do for being a teacher. तो वही सब ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और बैचलर ऑफ एजुकेशन, बीएड, ये सब होना चाहिए शिक्षक बनने के लिए, फॉर बीइंग अ टीचर। तो इस प्रकार से हम आसानी से फॉर बीइंग का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। बीइंग का प्रयोग वहाँ पे कर सकते हैं जहाँ पे बी का थर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। जैसे कि, जैसे कि हमने बार बार लगाया था कि I have been, I have been there, इसका मतलब है मैं वहाँ, मैं वहाँ जा चुका हूँ, है ना, मैं वहाँ जा चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, आजकल एक चीज़ और है कि लिखने में बड़ी गलती करते हैं बच्चों को, मैं लिखना नहीं आता, ये बच्चे मैं बहुत गलत तरीके से लिखते हैं, मैं को ऐसा लिख देते हैं, कुछ बच्चे ऐसे लिख देते हैं मैं, ये भी गलत है, कुछ बच्चे ऐसा लिख देते हैं मैं, ठीक है। तो इसमें सब गलत, सही क्या है, ये सही है, कुछ ऐसा लिख देते हैं, ये भी नहीं लिखते वो इसमें, कुछ बच्चे ये भी नहीं लिखते, ये, ये मात्रा ये नहीं लगाते बिंदी, तो इसमें से ये सही है। अच्छा, ये मैं का मतलब क्या है, कुछ ये भी गलत लिख देते हैं। ये मैं का मतलब है जैसे कि क्लास में, तो ये वो वाला मैं है और मैं ये वाला मैं है। अच्छा, कुछ लोग ये भी कर देते हैं, ये चीज़ बहुत गलत करते हैं कुछ लोग। जैसे हमने लिखा शुभकामनाएं, शुभ कामनाएं और शुभ कामनाएं, बताओ भाई कौन सी सही है, ऊपर वाला सही है कि नीचे वाला?
एक ही मात्रा नहीं लगेगी। चलो अगर एक ही मात्रा ना लगाएं, चलो ऐसा करते हैं। अब क्या रहता है, शुभकामनाएं। शुभकामनाएं क्या है, वर्ब है कि नाउन है? नाउन है शुभकामनाएं, ठीक है। तो जब कभी भी क्रिया होगी तो लगेगा ये, ठीक है, ठीक है। और जब कभी भी वर्ब होगी, सॉरी नाउन होगा तो लगेगा ये, शुभकामनाओं में ये आएगा एड़ी वाला, ठीक है। तो हम लोग ये गलती कर देते हैं, समझ में आया कि हम गलती कर देते हैं कि हम ए आम एक ही मात्रा और एड़ी में फर्क नहीं समझ पाते, जबकि जहां पर क्रिया होगी वहां पे ये आएगा और जहां पे नाउन होगा वहां पे ये आएगा, ठीक है। शुभकामनाएं ऐसा लिखा आएगा, ठीक है। और जैसे जाएंगे तो उसमें वही आएगा, ये वाला, ये, ये आएगा, है ना। अब हालांकि अपन english नहीं, हिंदी नहीं पढ़ रहे हैं, पर फिर भी छोटी छोटी चीज़ें तो पता होनी चाहिए आपको। और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो हम गलत करते हैं। वाह और वाह में फ़र्क नहीं आ रहा समझ में किसी को। अब जैसे एक लड़के ने एक लड़की को मैसेज किया, ठीक है, कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, क्या तुम भी मुझे पसंद कर, करते हो? नहीं सॉरी, लड़की ने मैसेज किया मैं तुमको पसंद करती हूँ, क्या तुम भी मुझे पसंद करते हो? लड़के ने लिखा हा हा हा, ठीक है। लड़के ने लिख दिया हा हा हा। फिर उसने कहा क्या तुम मुझे, क्या तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? लड़के ने फिर लिख दिया हा हा हा। लड़की ने उठा के ब्लॉक कर दिया, नालायक, हा हा हा। लड़के ने बोला अरे क्यों तुमने मुझे, लड़की ने फिर लड़के ने पूछा क्यों तुमने मुझे ब्लॉक क्यों कर दिया? बोले तुम हा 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 लिख रहे थे उसमें। बोले मैंने यही तो लिखा था हाँ हाँ हाँ। बोले नालायक, हाँ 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 ऐसा लिखाता है, हाँ हाँ हाँ। जब नहीं आती ना तो जो गधों के चक्कर में ये और हो जाता है, ठीक है। जैसे कि एक बार क्या हुआ कि एक व्यक्ति ने अपनी वाइफ के लिए एक मैसेज लिखा, ठीक है, कि I am spending, I am spending a quality time, I am spending a quality time here, would that you were here. अब बंदा ई लिखना भूल गया, you were हर हो गया इधर, ये नहीं लिख पाया। अब उसकी पत्नी को मैसेज भेज दिया उसने कि I am spending a quality time here, would that you were her. अब पत्नी का पारा चढ़ गया, फोन लगाए, कहाँ हो, जल्दी घर आओ, कौन कल मोही के साथ हो तुम उधर? बोले नहीं नहीं किसी के साथ नहीं हूँ मैं तो, मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो मस्त टाइम। बोले नहीं तुम झूठ बोल रहे हो, जल्दी बोलो, तुम खुद ही लिख रहे हो मैसेज में। फिर उसने मैसेज पढ़ के देखा, अरे you were हर और you were here, अरे उसने कहा चलो सॉरी सॉरी गलती हो गई, you were here. इसका मतलब ये हो गया I am spending a quality time here, मैं यहाँ पे एक क्वालिटी समय व्यतीत कर रहा हूँ, एक अच्छा समय व्यतीत कर रहा हूँ। काश, काश वो तुम होती। जब ये ई हट गया तो इसका मतलब है काश would that you were her, काश वो तुम होते, मतलब कोई और औरत है वहां पे, वो क्या, इसका एक स्पेलिंग मिस्टेक से इसका अर्थ क्या हो गया, काश वो तुम होती। और अगर मान लो ये ई लग जाए तो क्या हो जाएगा, काश तुम यहां होती, मैं यहाँ अच्छा समय व्यतीत कर रहा हूं, काश तुम यहाँ होती। तो सोचो एक स्पेलिंग की गलती से पूरा अर्थ पलट गया उसका, ठीक है। तो इसलिए english में सावधान रहना, english में एक अक्षर की गड़बड़ी से अर्थ का अनर्थ हो जाता है, कुछ का कुछ हो जाता है, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। हालांकि वो जोक है, ऐसी कोई सच्चाई नहीं है, ये तो जोक है। और जोक बनाने वाले क्या है, ऐसे लिखते लिखते कुछ लिखा जाता है तो वो जोक बना देते हैं, पब्लिक में छोड़ देते हैं। बाकी क्या स्पेंडिंग मतलब खर्च कर रहा हूँ, व्यतीत कर रहा हूँ, खर्च कर रहा हूँ, समय में व्यतीत करना और पैसे में खर्च करना, ठीक है। तो बी आ गया समझ में। अब उसके बाद जब हम और अंग्रेजी बोलते हैं तो आपने देखा होगा कि जैसे कि नॉर्मली, जैसे कि कोई भी हम किसी को आदेश देते हैं तो जनरली हम ग्रामर में नहीं घुसते, डायरेक्ट बोल देते हैं। जैसे कि हमने कहा गो, क्या बोल देते हैं, गो, जाओ। किसी को बोलेंगे आओ तो क्या बोलेंगे, कम। किसी को बोलेंगे खेलो तो क्या बोलेंगे, प्ले। किसी को बोलेंगे बैठ जाओ तो क्या बोलेंगे, सिट डाउन, ठीक है। मान लो किसी को बोलेंगे कि दरवाजा खोलो तो क्या बोलेंगे, ओपन द डोर। तो ऐसे ही तो अंग्रेजी बोली जाती है। कम हियर, यहाँ आ जाओ, वहां जाओ, गो देयर, क्या बोलेंगे, गो देयर। यहाँ आओ, बाहर खेलो, ठीक है, प्ले आउटसाइड। कोई दिक्कत, यही सब तो बोला जाता है। अच्छा, उसके साथ साथ जब नेगेटिव बनाना होता है तो डोंट लगा देते हैं। क्या कर देते हैं, वहां मत जाओ, डोंट गो देयर। यहां मत आओ, बाहर मत खेलो, मत बैठो, मत दरवाजा खोलो, मुझे मत छुओ, don't touch me, don't touch me. मुझे मत पढ़ाओ, डोंट टीच मी, ठीक है। मेरी मदद मत करो, मेरी मदद कर लूंगा, डोंट हेल्प मी। मुझे डिस्टर्ब मत करो, डोंट डिस्टर्ब मी। मुझे पढ़ाने की कोशिश मत करो, क्या हो जाएगा? Don't try to teach me, मुझे पढ़ाने की कोशिश मत करो। Don't try to teach me. अच्छा, सभी लोग अंग्रेजी कंटिन्यू सीखें ना तो सीखते हैं, लेकिन कंटिन्यू सीखें, बीच बीच में छोड़ देते हैं तो सब गड़बड़ हो जाता है। Don't try to teach me, ठीक है। मेरी मदद मत करो, Don't help me. मुझे डिस्टर्ब मत करो, Don't disturb me, ठीक है। मुझे मत सिखाओ, Don't teach me. अक्सर हम अपने से छोटों से बोल देते हैं कि हमें मत सिखाओ, Don't teach me. मुझे मत भूलो, Don't forget me. मुझे मत छोड़ो, Don't leave me. मुझे अकेला मत छोड़ो, Don't leave me alone. इन सब की जरूरत पड़ती है, जब कोई आपको अकेला छोड़ रहा है तो बोलेंगे Don't leave me alone, ठीक है। मुझसे घृणा मत करो, Don't hate me, ठीक है। जब कोई बोल देता ना आपसे आई लाइक यू, आप आई हेट यू, ले भाई इतने तेज से, मतलब आई वो आई वो आई डोंट लाइक यू आता नहीं है, सीधा दो तीन चीजें याद करके रखी कि ये बोले तो यही बोलना है, आई हेट यू सीधा, ठीक है। अरे आई हेट यू बोलने की क्या जरूरत है, बोल दो आई डोंट लाइक यू, है ना, आई हेट यू, ठीक है। मुझे, हाँ अगला है डोंट, हाँ मुझे मत बुलाओ, Don't call me. भाई मैं व्यस्त हूँ, मुझे मत बुलाओ, Don't call me, ठीक है। मुझे परेशान मत करो, Don't bother me. ये भी हो सकता है परेशान करना, कोई बार बार आपको आ रहा है, दरवाज़ा खटखटा रहा है या आपको पढ़ने नहीं दे रहा, तो आप बोलेंगे Don't bother me, ठीक है। मत जाओ, Don't go. मत आओ, डोंट, मत पढ़ो, मत खाओ, मत सो, मत मोबाइल चलाओ, टीवी मत देखो, Don't watch TV. तो इस प्रकार से आसानी से हम कर सकते हैं। इसके बाद जब हम और आगे जाते हैं तो ये तो हो गया सीधा जाओ और मत जाओ, आओ और बैठ जाओ, बड़ा सिंपल है। Come and sit down, come and open the door and go, ये बड़ा सिंपल है, बिना ग्रामर के सीधा बोलना है, सीधा वर्ब वर्ब बोलना है, ठीक है। लेकिन अगर हमें सब्जेक्ट का इस्तेमाल भी करना है तो फिर हम बोल देते हैं, जैसे कि ये सबको पता है, जैसे कि मैं पसंद करता हूँ आई लाइक, मैं पसंद नहीं करता हूँ आई डोंट लाइक, ठीक है। तो डोंट लगा के बहुत सारे बना सकते हैं। मैं पसंद नहीं करता आई डोंट लाइक, मैं नहीं जाता, मैं नहीं आता, मैं नहीं खाता आई डोंट ईट, मैं नहीं सोता, मैं नहीं पढ़ता, मैं कोशिश नहीं करता, मैं पूजा नहीं करता, मैं मंदिर नहीं जाता, ठीक है, मैं झूठ नहीं बोलता, आई डोंट टेल लाई। धीरे धीरे ये वर्ड सीख जाओगे, लाई को क्या बोलते हैं, झूठ बोलने को क्या बोलते हैं, ठीक है। मैं नहीं भूलता, ठीक है, ठीक। चलो काफ़ी इतना आज के लिए, कुछ सेंटेंसेस लिख लो जो घर से करके लाएंगे आप, ठीक है। जैसे कि पहला सेंटेंस, इसमें करेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए ऐसे ही बता दे रहे हैं।